रावड एक महाग्यानी ब्राम्मर था लेकिन उसके जीवन की सबसे बड़ी भूल ये थी कि उसने माता सीता का हरंग किया था। उसने एक इस्त्री पर अपनी बुरी नजर डाली जिसके बाद भगवान श्री राम ने उसका वद करके माता सीता को लंका से लेकर आये थे। रावड का देहन करना हमारे भारत में बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक तो माना ही जाता है लेकिन ये उन लोगों को भी संदेश है जो इस्त्रीयों पर बुरी नजर डालते हैं। इसका ये मतलब है कि इस्त्रियों पर बुरी नज़र डालने वाला और इस्त्रियों को अपमान करने वाले का आखरी में यही हश्रो होता है नमस्कार मैं हूँ पलवी परिहार और फिलाल हम है भोपाल के तुलसी नगर में जहां पर रावड के पुतले बनाने का काम किया जा रहा है पहले बड़े दशेरा मैदानों में ही रावण के पुतलों का देहन किया जाता था लेकिन अब लोग अपने घरों में भी रावण देहन करते हैं इसलिए यहाँ पर सभी प्रकार के रावण के पुतले छोटे बड़े सभी प्रकार के बनाये जाते हैं बात करते हैं यहां पर कुछ कलाकारों से जो कि यहां पर रावण के पुतले बनाने का काम कर रहे हैं आख कब से रावण बनाने का काम कर रहे हैं मिआ गुस्य मेंद की सब्सक्र महasis हुए जाधा नहीं हो चुगता करते हैं बनानी कटी महिन वनाला ड़कर तका क्टी से सब्सक्रण पाइजार मिल जाता है कितने से किमत तक के आप किया रावण मिल जा रहा है कितने हाइज तक क्या रावण मिल रहते हैं तो इस वार उसको कुछ असर पीछ नहीं मिल रहे हैं तो ये थी बात कुछ लोगों से जो यहाँ पर रावण बनाने का काम कर रहे हैं आशा करती हूँ जैसे आपने नौ देनो इस्तरी की देवी मान कर फूजा करी है बाकी पूरे साल भी इस्तरी की इसी तरह इज़त करेंगे आप सभी को दशे रिपर्व की हादिक शुप कामने कैमरामन अफजल के साथ मैं पदलवी परिहाँ दखल नीज पूपूर अपने हैं आप देख रहे हैं दखल्यू